नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और IGNOU की तरफ से दिसंबर 2022 के एग्जामिनेशन के लिए एक नई अपडेट जारी की गई है, जिसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए और जो घंटी का निशान आपको नज़र आ रहा है उसको ज़रूर दबा दीजिए, ताकि कोई भी मेरी तरफ से नई वीडियो आती है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच जाए, जिससे कि आप जल्दी से जल्दी उसको देख पाएँ। तो आज की वीडियो हमारी होने वाली है, इसमें दिसंबर एग्ज़ाम के ऊपर जो नई अपडेट जारी की गई है उससे आपका एग्ज़ाम्स जो आप देने वाले हैं उसमें आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। और अगर आप उसको काम को कर लेते हैं तो आपके पास होने की संभावनाएं दिसंबर एग्जामिनेशन में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं कि क्या वो अपडेट है और आपको करना क्या है। मेरी तरफ से जब भी आपके लिए एग्जामिनेशन को लेकर कोई भी वीडियो आई है जिसमें मैंने आपको समझाया है, बताया है कि आपको किस तरीके से एग्जामिनेशंस की तैयारी करनी है, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक रहा है वो ये रहा है कि आप पिछले साल का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है उसको तैयार कीजिए। उससे ज़्यादा अच्छी चीज़ या उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है आपका एग्जामिनेशन में कुछ और नहीं हो सकता। उसके ज़रिए आपको अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर पिछले तीन साल के देख लेते हैं तो आपको पता चल जाता है कि कौन-कौन से टॉपिक है जो कि आपकी IGNOU की बुक के अंदर इम्पोर्टेंट है। क्या आपका पैटर्न रहने वाला है, पाँच नंबर के क्वेश्चन ज़्यादा आने वाले हैं या दो नंबर के क्वेश्चन ज़्यादा आने वाले हैं, या आपके एग्जाम्स के अंदर दस नंबर का क्वेश्चन ज़्यादा आने वाले हैं, या किस तरीके से क्या आने वाला है, उसका एग्ज़ाम का जो पैटर्न होता है वो आपको पता चल जाता है, जिससे आप हर सब्जेक्ट को, हर टॉपिक को उस तरीके से तैयार कर सकते हैं। उसके साथ साथ एक चीज़ जो और आपको पता चलती है कि कौन सा जो सब्जेक्ट है उसका जो क्वेश्चन है, किस चैप्टर का कौन सा क्वेश्चन है जो कि बार बार पिछले तीन साल में, तीन साल का मतलब है छः क्वेश्चन पेपर, क्योंकि आप जानते हैं कि एक साल के अंदर दो बार क्वेश्चन आपके एग्जाम्स होते हैं, जून के एग्जाम और दिसंबर के एग्जाम। तो कौन सा क्वेश्चन है जो कि बार बार आ रहा है, तो वो क्वेश्चन या उससे रिपीटेड या फिर उसके जैसा क्वेश्चन जो कि आपका टॉपिक में आपके किसी चैप्टर में है, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप previous year question paper question papers भी पिछले तीन साल के कर दें तो आपके 25 से 30 परसेंट मार्क्स जो होते हैं वो कंफर्म हो जाते हैं। यानी कि अगर 100 नंबर का एग्जाम आपका आने वाला है तो आप मान के चलिए कि 25 नंबर जो है आपके वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो पिछले तीन साल के हैं उनमें जो क्वेश्चन पूछे गए या तो डायरेक्टली उसी तरीके का आ जाता है या फिर आ जाता है उससे रिलेटेड, उसी टॉपिक से रिलेटेड। तो आपके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। अभी तक आपके पास पिछले सालों के तो थे, लेकिन अभी जो कुछ महीने पहले जो एग्जाम्स हुए हैं जून 2022 के, उसके अभी तक IGNOU की वेबसाइट पर अपलोड नहीं किए गए थे क्वेश्चन पेपर्स, लेकिन अब IGNOU की वेबसाइट पर जून 2022 के क्वेश्चन पेपर्स भी अपलोड कर दिए गए हैं, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन पेपर जून 2022 आपको नजर आ रहे होंगे। सबसे पहले यहाँ पर चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के question paper B A G, B com G और बी एस सी जी के अवेलेबल हैं।
अगर आपको अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड, अपने कोर्स से रिलेटेड अपने क्वेश्चन पेपर्स को ढूंढना है तो आपके लिए सबसे आसान तरीका होता है कि आपको पता होना चाहिए कि आपका जो प्रोग्राम है वो किस स्कूल के अंदर आता है, आपके सब्जेक्ट्स जो है वो किससे रिलेटेड है। ठीक, आपका साइंस से रिलेटेड कोर्स है जिसमें आपने एडमिशन लिया हुआ है, या आर्ट से रिलेटेड कोर्स है, या कॉमर्स से रिलेटेड कोर्स है, आपका डिप्लोमा का रिलेटेड कोर्स है, सर्टिफिकेट का रिलेटेड कोर्स है। अगर इसकी जानकारी आपको अच्छी तरीके से है तो आपको यहाँ पर अपना जो भी क्वेश्चन पेपर है, अपने प्रोग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर है, ढूँढने में दिक्कत नहीं आएगी। B A G, B com G, B S C G का तो तुरंत इन्होंने ऊपर ही दे दिया, कुछ करना ही नहीं है, सीधा यहाँ पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद देखिए, अगर आपका मैनेजमेंट स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर है, प्रोग्राम है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्कूल ऑफ एजुकेशन से रिलेटेड है, यानी कि बी एड वगैरह का आपका अगर है तो आप यहाँ देख सकते हैं। कंप्यू कंटिन्यूइंग एजुकेशन से रिलेटेड है, हेल्थ साइंस है, या फिर आपका रिसर्च इन डिस्टेंस एजुकेशन है, engineering and technology, social science. Social science के अंदर आपको जितने भी B A, B com, B S C जो पुराने साल के हैं उसके क्वेश्चन पेपर ज़्यादातर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जो कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है स्कूल ऑफ सोशल साइंस। ठीक, उसके बाद अगर आपका स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज़ के क्वेश्चन पेपर यहाँ पर मिल जाएंगे। स्कूल ऑफ साइंस जिनके भी फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर है, केमिस्ट्री या बायोलॉजी, लाइफ साइंस जिसको IGNOU में कहा जाता है उससे रिलेटेड है, तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप इन क्वेश्चन पेपर्स को डाउनलोड कीजिए और तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि अब अगर हम देखें तो एक महीने से भी कम का समय बचा है आपका पहला एग्ज़ाम शुरू होने से। इसके साथ मैं आपको ये भी बात बता दूं कि पासिंग मार्क्स के ऊपर आजकल काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो है वो स्टूडेंट्स की तरफ से पूछे जा रहे हैं। तो बैचलर डिग्री अगर आपकी है, यानी कि बीए है, बीकॉम है, बीएससी है, तो आपको 35% मार्क्स चाहिए होते हैं पास होने के लिए। ठीक, बीसीए एक एक्सेप्शन है, कुछ टेक्निकल कोर्सेज इस तरीके के हैं जहां पर आपको 40% मार्क्स चाहिए होते हैं, जैसे बीसीए है, एमसीए है, डिप्लोमा के जितने भी कोर्सेज हैं, सर्टिफिकेट के जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको 40% मार्क्स चाहिए होते हैं पासिंग के लिए। ठीक, उसके अलावा बैचलर डिग्री के जो भी कोर्सेज होते हैं उनमें आपको 35% मार्क्स चाहिए होते हैं पास होने के लिए। उसके अलावा अगर मास्टर्स के कोर्स में अगर आपने एडमिशन लिया, जैसे एमए है, एमकॉम है, एमएससी है, एमबीए है, ये सब के सब जितने भी हैं उनमें आपको 40% मार्क्स चाहिए होते हैं पास होने के लिए। तो ये है पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। ये आपको IGNOU की वेबसाइट के डाउनलोड सेक्शन में भी मिल जाएंगे और मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी आपको इसको लिंक मिल जाएगा।